आज यहाँ हमारे कॉंग्रेस पार्टी के MPs और देश में हर स्टेट में हर कैपिटल में districts और ब्लॉक्स में कॉंग्रेस पार्टी जो priceArise है और चास्त और से जो पेट्रोल और ृडीजल की price Rights है उस पर agitation कर रही है पिछले दस दिन में नौ बार पेट्रोल और डीजल के प्राइसेज बढ़ाए गए और इसकी चोट डिरेक्टली सबसे गरीब मिडल क्लास लोगों को पढ़ती है हमारी मांग है कि यह जो प्राइसेज बढ़ती जा रही है महंगाई बढ़ती जा रही है और जो पेट्रोल औ और अदीजल के दम लिज्दान बन करें तो इसली हम सब यह आई है पूरे देश मी हमारा प्रोतेस्ट चलेगा गाफी दनों के लेख लिए चलेगा Uh.. we can see that petrol and diesel prices are climbing rapidly Government is making thousands and thousands of crores from this over the last ten days nine times they have been raised Congress party is protesting across the country टोब लोग जानते हैं वहर हो एक सब्सक्रीज कोज़ कर दो डही है एक सो दो रुपए है पेट्रोल कदाम आज दिली में ये तो हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है इस लेवल का इस लेवल की प्राइस और सरकार सरकार का बड़ा बड़ी सिंपल सोच है कि जितना भी पैसा गरीमों से निकाला जा सकता है उसको निकालो और दो तीन चार बड़े उडियोग पतियों के हाथ कर दो तो यही बेसिक ही प्रोसेस यही चल रहा है फाइदा किसको हो रहा है फाइदा जो सबसे बड़े अरभ पती है दो तीन उनको हो रहा है और नुकसान किसका है नुकसान गरीबों का है मिडिल प्रास का है और जो आम जनता है उनका है उनका ह आप्राइला को तरह प्राइल को लगजा कि अपटरॉल देश की जनता से कहा था था पेट्रोल डिजल भर लो अभी बढ़ लो अभी बढ़ लो कि बाद में मुसीवर्ड दाएं युक् leading आड़ी हो रही हो रही है I'm being, I'll think there's a debate in parliament on Monday Thank you